Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है स्टूडेंट्स आपका। और आज मैं आपको टेस्ट जो STET का सोलहवां है उसका सॉल्यूशन करवाने जा रहा हूँ। इसको आप ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे। जो लोग टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े हैं वो भी वीडियो को ज़रूर देख लें, आपके लिए बहुत ही फ़ायदा कारक होगा। और जो लोग जुड़ना चाहते हैं, अभी आपके पास 10 दिन है तो 10 दिन में कम से कम अगर 10 सेट भी कर लेते हैं तो आपको ऑनलाइन जो एग्ज़ाम देने में जो भी कठिनाई या कुछ भी ऐसा लग रहा होगा वो दूर हो जाएगा, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। और अब मात्र जो है इसका फीस जो है टेस्ट सीरीज का मात्र जो है 300 कर दिया गया है, तो आपके लिए बहुत ही फ़ायदा कारक होगा। और इस टेस्ट सीरीज को ज़रूर कर लें, मात्र तीन सौ रुपया में अब जो है आपको हम आपके online test plus PDF plus video lectures करवाएंगे, ठीक है। तो आप लोग जल्द से जल्द जुड़ जाएं, आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। और जो लोग खास करके जो लोग आज तक ONLINE TEST नहीं दिए हैं वो ज़रूर इससे जुड़ जाएं, आपके लिए बहुत ही फ़ायदा कारक होगा। क्योंकि आपने कभी ONLINE TEST नहीं दिया है और किस प्रकार से ऑनलाइन एग्ज़ाम में टेस्ट करना होता है, कैसे करना होता है, ये चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा। और जो क्वेश्चंस होंगे बिल्कुल हमारे द्वारा जो टेस्ट लिया गया है उससे बिल्कुल मैच करते हुए क्वेश्चंस आपको फाइनल में भी दिखाई देंगे, इसलिए यह टेस्ट जो होगा आपके लिए बहुत फ़ायदा कारक होगा। चलिए मैं अब स्टार्ट करता हूं सॉल्यूशन। अब देखिए क्वेश्चन है पहला, नीचे दिए गए विकल्पों में विषम शब्द का चयन कीजिए। त्रिपुरा, गंगटोक, दिसपुर, ईटानगर। देखिए गंगटोक, दिसपुर, ईटानगर ये सब शहर है, लेकिन त्रिपुरा क्या है, राज्य है, तो इसलिए ये क्या हो गया, इससे विषम हो गया। त्रिपुरा क्या हो गया, विषम हो गया, इसलिए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो गया, त्रिपुरा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, निम्नलिखित प्रश्नों में से दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षरों की संख्या चुनिए। नेक्स्ट अक्षर क्या होगा, अब गौर कीजिए चार में क्या बढ़ाया, एक, पाँच। अब यहाँ पे पाँच में एक बढ़ा दिया, उसी प्रकार तीन में से क्या किया, एक घटा दिया है। वही काम करेंगे आप, पहले क्या करेंगे, दो में बढ़ाएंगे, एक में घटाएंगे। आठ का क्या हो जाएगा, नौ, सात का क्या हो जाएगा, आठ, और पाँच का क्या हो जाएगा, चूंकि यहाँ पर जो है गौर करें तो घटा दिया था, ठीक है, लेकिन देखिए यहाँ पर नौ आठ चार, लेकिन कोई ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये जो है दो से तीन होना चाहिए था, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक होगा, ठीक है। तो एक एक बढ़ाया है तो आठ सात पाँच का क्या हो जाएगा आपका, नौ आठ छः, ठीक है, एक एक बढ़ाना चाहिए, क्वेश्चन मुझे लग रहा है थोड़ा सा एरर है, तो नौ आठ छः। अगर नहीं, अगर ऑप्शन रहता नौ आठ चार, नौ आठ चार रहता तो वो भी हम दे सकते थे, लेकिन नौ आठ चार नहीं है तो कुछ यहाँ पे एरर हो सकता है।
चलिए अब यहाँ पर देखिए क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में से दिए गए विकल्पों से संबंधित शब्द अक्षरों की संख्या चुनिए। 11 का 1330 दिया है। अब देखिए गौर कीजिए 11 का क्यू, अब यहाँ पे को रिलेट करेंगे दोनों को कि आखिर कैसे ये 1330 तक पहुंचा होगा। 11 का क्यू करेंगे तो 1331 होता है और उसमें से एक घटाएंगे तो क्या हो जाएगा 1330। उसी प्रकार 9 का क्यू माइनस एक घटा दीजिए, यानी सात सौ उनतीस होता है, 9 का क्यू में से एक जगह क्या हो जाएगा 928, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षरों की संख्या चुनिए। प्रथम को अंतिम बोलेंगे, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे प्रथम को अंतिम कहा गया, उसी प्रकार से निष्ठा, अगर प्रथम का अंतिम होता है तो निष्ठा का क्या होगा, घृणा, किसी के प्रति निष्ठावान बनना, अबला, अस्त्र। तो निष्ठा का सबसे ज्यादा जो खराब रूप होगा वो विश्वासघात होगा, ठीक है, किसी के प्रति विश्वासघात करना। तो यहाँ पर विश्वासघात को क्लिक कर देते हैं, ठीक है, विश्वासघात, निष्ठा का विश्वासघात। ऐसे घृणा भी होगा, किसी के प्रति निष्ठा रखने का घृणा करना, लेकिन घृणा से भी ज़्यादा यहाँ पर अंतिम रूप हो जाएगा विश्वासघात करना। ऐसे बहुत लोग घृणा भी दिए होंगे, थोड़ा सा घृणा को भी हम यहाँ पे लेकर के चल सकते हैं, ठीक है। चलिए इसका रहने देते हैं, घृणा को भी हम मान सकते हैं क्योंकि दोनों यहाँ पे है, तो घृणा को ही लीजिए, घृणा को ही लेते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस इसमें क्या होते हैं कि क्वेश्चन सेटर पे भी डिपेंड करता है किस प्रकार से उसको सोचता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षरों की संख्या चुनिए, क्या होगा। सी ए टी का 48 लिखा। अब देखिए सी ए टी का पोजीशन देख लेंगे क्या है, तीन एक और ट्वेंटी, यानी जोड़ देंगे तो क्या हो गया, बीस तीन तेईस एक चौबीस, चौबीस को क्या लिखा है, अड़तालीस लिखा है, यानी दो गुना कर दिया है। उसी प्रकार डी ओ जी चार पंद्रह और सात, तो क्या हो गया बाईस चार छब्बीस, छब्बीस को दो से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा बावन, फिफ्टी टू। आंसर क्या हो गया फिफ्टी टू। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, पंद्रह पैंतीस तिरसठ निन्यानवे एक सौ तैतालीस, ठीक है। तो अगर इस सीरीज में कुछ समझ में नहीं आए तो आप ये कर सकते हैं कि सबका गैप में दोनों का डिफरेंस निकाल सकते हैं। यहाँ डिफरेंस करेंगे तो बीस आएगा, पंद्रह बीस, यहाँ डिफरेंस करेंगे तो अट्ठाईस आएगा, यहाँ करेंगे तो छत्तीस आएगा, यहाँ करेंगे तो चौवालीस आएगा। गौर कीजिए आठ आठ जुट रहा है, तो अब फिर नेक्स्ट आठ जुट करके गैप होगा बावन, चौवालीस आठ क्या हो जाता है बावन, तो एक सौ तैंतालीस में बावन जोड़ दीजिए, तीन दो पाँच पाँच चार नौ, वन नाइन्टी फाइव क्या हो जाएगा वन नाइन्टी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अब निम्नलिखित में प्रश्न देकर आगे चार अन्य शब्द दिए गए हैं, उनमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। अब यहाँ पे लॉजिस्टिक है तो लॉजिस्टिक शब्द से क्या नहीं बन सकता है, ठीक है। तो देखिए लॉजिस्टिक में जो है अगर गौर करें तो एक ही बार टी आया है, लेकिन देखिए कहाँ पे दो बार टी या कुछ भी अन्य है, तो यहाँ पे टिस्टिक में दो बार आ गया, तो यानी ये शब्द नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित शब्दों में शब्द का एक स्वर कम से कम दो बार दोहराया जाना चाहिए। कौन सा शब्द इस नियम के अनुकूल नहीं है ये बोल रहा है, तो ठीक है, तो दो बार स्वर जहाँ पे नहीं होना चाहिए। यहाँ पे देखिए ओ ओ दो बार है, यहाँ पर देखिए स्वर जो है मेटाबॉलिक, इसमें एक ही बार है स्वर, तो यही इसका आंसर होगा। बाद में देखिए यहाँ पर भी आपका दो बार स्वर है, ठीक है, ओ ओ, फिर यहाँ भी ई ई है, तो इस प्रकार मेटाबॉलिक में एक स्वर को एक ही बार प्रयोग किया गया है, तो इसलिए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, मेटाबॉलिक ही होगा, ठीक है। समझ गए होंगे, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है, उसके बाद जवाब देना है आपको। और जो लोग नहीं जुड़े हैं जुड़ जाएं, बहुत मिनिमम कॉस्ट 300 में आपको लगभग 15 से 20 टेस्ट करा दिए जाएंगे। और अब टाइम नहीं है तो 10 भी टेस्ट अगर आप कर लेते हैं तो आपकी जब आप एग्जाम में जाएंगे तो उसका कॉन्फिडेंट जो आपका कॉन्फिडेंस लेवल होगा वो बिल्कुल अलग होगा। आप इस बात का अनुभव करेंगे एग्जाम में, ठीक है। और साथ साथ आपको बहुत सारे वन लाइनर्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे, कैप्सूल्स दिए जाएंगे जो रात को आपको पढ़ना है, सुबह जाके एग्जाम देना है, बहुत ही फायदा कारक होगा वो। चलिए नेक्स्ट है, यहाँ पर मैप बना लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि डायरेक्शन का है तो क्या किया है यहाँ पे उत्तर नीचे दक्षिण, इधर पूरब, इधर पश्चिम लिखते हैं। क्या किया है, पश्चिम को उत्तर पूर्व, पश्चिम के बाद जैसे ये पश्चिम होता, यहाँ सॉरी पश्चिम को क्या किया है, उत्तर पूर्व किया है। पश्चिम को क्या लिखा है, उत्तर पूर्व, यानी दोनों के बीच का डिग्री अगर देखें तो क्या हो जाएगा, 90 और 45, 135 डिग्री। उसी पर दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व का क्या होगा, तो दक्षिण पूर्व किधर हो गया, इधर। दक्षिण पूर्व में अगर 135 डिग्री जाएंगे तो क्या हो जाएगा, पश्चिम की ओर हम चले जाएंगे, ठीक है। इसलिए इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो, क्योंकि क्लॉक वाइज डायरेक्शन में घूम रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा, पश्चिम, क्या हो जाएगा, पश्चिम, ठीक है। अब है निम्नलिखित में से विषम का चयन कीजिए, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, निगम पार्षद, ठीक है। तो देखिए सब यहाँ पे प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और निगम पार्षद ये सब डायरेक्ट जो है जनता के द्वारा चुने जाते हैं, जबकि राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष मताधिकार के आधार पर चुने जाते हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति, ठीक है। समझ गए होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर के बी से ज़्यादा सुंदर है। जैसे जैसे वैसे वैसे हम क्या करेंगे, स्ट्रक्चर बना लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। क्या बोला, के बी से ज़्यादा सुंदर है, के सबसे यहाँ पे क्या है, के बी से ज़्यादा सुंदर है, बी वाई के समान सुंदर नहीं है, बी जो है वाई के समान सुंदर नहीं है, जे बी या वाई के समान सुंदर नहीं है, तद अनुसार सुंदरता की कोटि में सबसे निचले स्तर पर कौन है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, बी वाई के समान सुंदर नहीं है, यानी इससे कम ही होगा वाई, ठीक है। बी सॉरी यहाँ पे बोल रहा है बी वाई के समान सुंदर नहीं है, तो वाई जो है इससे पहले मान लेते हैं हम वाई। जे बी या वाई के समान सुंदर नहीं है, जे जो है बी या वाई के समान सुंदर नहीं है, ठीक है। तद अनुसार सबसे निचले स्तर पे कौन होगा, तो जे होगा, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। क्या हो जाएगा, जे हो जाएगा। ये सब बस आप थोड़ा सा ग्राफ बना करके बना सकते हैं। पी की आयु क्यू के बराबर है, आर एस से छोटा है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, पी की आयु क्यू के बराबर है, पी इक्वल टू क्या है, क्यू है, आर एस से छोटा है, टी आर से छोटा है, आर जो है एस से छोटा है, आर क्या बोला, आर एस से छोटा है, टी आर से छोटा है, टी आर से छोटा है, किंतु पी से बड़ा है, किंतु पी से बड़ा है। अब ये हो गया, अगर आप सबसे बड़ा कौन होगा, तो सबसे बड़ा क्या हो गया, एस। आंसर क्या हो गया, एस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एक कक्षा में सफल हुए लड़कों की सूची में राजन ग्यारहवां स्थान है और नीचे की ओर से वह इकतीसवें स्थान पर है। तीन लड़कों ने परीक्षा को नहीं दी और एक फेल हो गया। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे टोटल कितना हो जाएगा, तो इकतीस और ग्यारह कितना हो गए, बयालीस, ठीक है। बयालीस में से एक चला गया तो इकतालीस हो गया इधर, तीन ने परीक्षा नहीं दिए और एक फेल हो गया, तो कितना हो गया, तीन एक चार, इकतालीस चार पैंतालीस। आंसर क्या हो जाएगा, पैंतालीस, ठीक है। एक परीक्षा में ए बी सी डी को अलग अलग अंक प्राप्त हुए, बी ने सी और डी से अधिक अंक प्राप्त किए, बी ने सी और डी से अधिक अंक प्राप्त किए, ए से कम अंक किसी ने भी प्राप्त नहीं किए, सबसे लास्ट में क्या है, ए, ठीक है।
सबसे अधिकतम अंक किसने प्राप्त किया? तो बस बी ने किया। सबसे अधिकतम कौन करेगा? बी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। राकेश नितिन से लंबा है। राकेश क्या है? राकेश किससे लंबा है? नितिन से, ठीक है। नितिन से लंबा है, किंतु भरत जितना लंबा नहीं है। तो भरत मतलब इससे भी लंबा है भरत। लोकेश राकेश से छोटा है। लोकेश जो है राकेश से छोटा है, किंतु गौरव से लंबा है। इसके बाद गौरव आ गया। सबसे लंबा कौन है? तो भरत। कौन हो जाएगा? भरत। एक कक्षा में शंकर ऊपर से सोलहवें स्थान पर और नीचे से उनचासवें स्थान पर है। तो 16 और उनचास जोड़ के एक घटा लीजिए, यही मैंने बताया था, left plus right minus one क्या हो जाएगा? सिक्सटी फोर, चौसठ, ठीक है। ये सब क्वेश्चन बार बार मैंने करवाया है, तो आप लोग एग्जाम में भी इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछेंगे, पूछे जाएँगे, तो आप लोग आसानी से बना लेंगे ये सब। सोनू की आयु ऋचा की आयु से अधिक है। सोनू की आयु क्या है? ऋचा की आयु से अधिक है, ठीक है, परंतु अनु से कम है। परंतु अनु से सोनू का आयु क्या है? कम है। सौरभ की आयु सोनू से अधिक है, परंतु राम से कम है। तो सौरभ की आयु, सौरभ की आयु सोनू से अधिक है, किंतु राम से कम है। ये सबसे आगे हो। इनमें सबसे छोटा कौन है? तो रीचा। कौन है सबसे छोटा? रीचा। जस्ट ग्राफ बनाएँगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। राम मनु की अपेक्षा अधिक लंबा है। राम जो है मनु की अपेक्षा क्या है? अधिक लंबा है, परंतु उतना नहीं जितना रवि। तो रवि इससे भी बड़ा हो गया। अनु दिलीप की अपेक्षा अधिक लंबा है, परंतु मनु की अपेक्षा छोटा, ठीक है। तो जो है यहाँ पे अनु जो है दिलीप की अपेक्षा लंबा है, किंतु मनु की अपेक्षा छोटा। सबसे अधिक लंबा कौन है? रवि, ठीक है। एक पंक्ति में रमन प्रारंभ से पंद्रह में और अंत से ग्यारह में स्थान है, तो कितने लोग? सिंपल से बत, बताया मैंने, दोनों को जोड़ के एक घटा लीजिए, पंद्रह और ग्यारह क्या हो गया? छब्बीस में से एक गया, क्या हो जाएगा? पच्चीस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सोनिया अपने घर से चली और चार किलोमीटर, सबसे पहले यहाँ मैप बना लेंगे, ऊपर में उत्तर लिख लेंगे, नीचे में दक्षिण, बायां साइड पूरब और बायां साइड पश्चिम, ठीक है, दायां साइड पूरब, बायां साइड पश्चिम। अब जैसे जैसे कहता हूं वैसे वैसे करेंगे। सोनिया अपने घर को बीच में रखेंगे। सोनिया अपने घर से चली और चार किलोमीटर पूर्व की ओर गई। किधर गई है? तो चार किलोमीटर पूर्व की ओर गई।
फिर वह बाएँ घूमी, यहाँ से गई बाएँ घूमी और चार किलोमीटर चली, चार किलोमीटर इधर गई, फिर वह दाएँ मुड़ी, यहाँ पे आने के बाद फिर अब वो दाएँ मुड़ती है और फिर चार किलोमीटर जाती है, ठीक है। तो वह प्रस्थान स्थल से कितनी दूरी पर है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे ये टोटल डिस्टेंस आपका ये हो गया आपका एट और ये क्या हो गया यहाँ पे चार, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस प्रस्थान से कितनी दूरी पर है, तो ये हो गया आपका, अगर हम यहाँ पे निकालें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ का स्क्वायर प्लस चार का यही होगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का चार किलोमीटर है और इधर आठ किलोमीटर हो गया है, तो ये बीच का कोण का दूरी अठी अठी चौसठ और चार चौका सोलह, ठीक है। छः चार दस का जीरो बाकी एक, तो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लग रहा है मिस्टेक होगा। आ, सोनिया अपने घर से चली चार किलोमीटर पूर्व की ओर गई है, चार किलोमीटर इधर आई है, फिर वह बाएँ मुड़ी बाएँ मुड़ी और और चार किलोमीटर चली है, फिर वह दाएँ घूमी, दाएँ इधर घूमी है और चार किलोमीटर चली है, तो चार चार आठ हो गया। तो मुझे लग रहा है यहाँ पे जो है आंसर में कहीं ना कहीं गड़बड़ी होगी। तो तो यहाँ पे टोटल यहाँ से दूरी, तो ये तो आपका ये टोटल ये क्या हो गया, ये चार हो गया और ये आपका हो गया आठ, चूँकि ये इसके बराबर ही है तो आठ और अठी अठी चौंसठ और रूट ओवर हम कर सकते हैं आठ का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, लेकिन आंसर नहीं है, हो सकता है ये डाटा में कहीं मिसमैच होगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट वही है। शारदा ने दक्षिण दिशा में चलना शुरू किया। शारदा सबसे पहले कहाँ से शुरू की है, दक्षिण दिशा में चलना शुरू किया, शुरुआत का दिशा लिख लेंगे दक्षिण। उसके बाद पंद्रह मीटर चलने के बाद दो बार बाएँ मुड़ी, दो बार क्या लिया है, लेफ्ट लेफ्ट, दोनों बार पंद्रह पंद्रह मीटर चली। अब वह अपने प्रस्थान से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है, ठीक है। तो लेफ्ट लेफ्ट यानी दो बार नाइन्टी नाइन्टी यानी 180 डिग्री यानी दक्षिण का इसका डायरेक्शन हम क्या हो जाएगा इसका, यहाँ से 180 डिग्री। आ, नहीं तो आ, मैं ये करता हूँ कि जैसे जैसे ये घूमी है तो उसका डायरेक्शन करके देखता हूँ, ठीक है। डायरेक्शन तो उसका 15 मीटर ही होगा क्योंकि दो बार 15 15 ही चलिए। शारदा दक्षिण की दिशा में चलिए, थोड़ा सा स्पेस लेकर के मैं इसको सॉल्व करता हूँ।
शारदा दक्षिण के दिशा में चलना शुरू किया। ये उत्तर, ये दक्षिण, पूरब, पश्चिम। शारदा दक्षिण की दिशा में चली है, पंद्रह मीटर चलने के बाद दो बार। अगर इधर आई तो यहाँ के लिए जो है बायां, तो यहाँ के लिए बायां इधर गया, दो बार बायां ली है, फिर बायां इधर ली, ठीक है। और ये दोनों बार पंद्रह पंद्रह मीटर ही चलती है, ये पंद्रह फिर पंद्रह फिर पंद्रह, ठीक है। तो अब इसका डायरेक्शन ये पंद्रह किलोमीटर क्या हो जाएगा, पूर्व में हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह मीटर पूर्व, ठीक है। एक दिन सूर्यास्त के समय, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एक दिन सूर्यास्त से पहले दो मित्र रमन और अर्जुन आमने सामने बैठकर बातचीत कर रहे थे। यदि रमन की परछाई ठीक उसकी बाईं ओर पड़ रही थी, तो देखिए रमन की परछाई उसके बाईं ओर पड़ रहा था, यानी सामने वाले के दाईं ओर, और सूर्यो सूर्यास्त के समय दायां उसी का डायरेक्शन होगा जिसका कि उत्तर मुंह होगा, ठीक है, उत्तर मुंह होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो अर्जुन किस दिशा की ओर मुंह करके बैठा था, तो अर्जुन के बारे में ही बोल रहा है। चलिए फिर से एक बार आपको समझा देते हैं। सनलाइट के प्रभाव को यहाँ पे देखेंगे। अर्जुन आमने सामने, सूर्यास्त से पहले दो मित्र रमन और अर्जुन आमने सामने बैठकर बात बातचीत कर रहे थे। यदि रमन की परछाई ठीक उसकी बाईं ओर पड़ रही थी, रमन है, रमन एक व्यक्ति है, उसकी परछाई उसके ठीक बाईं ओर पड़ रही थी। सूर्यास्त के समय आप देखते होंगे सूर्य पश्चिम की ओर है और वही व्यक्ति का यहाँ पर परछाई जो है बाएं ओर होगा, जिसका डायरेक्शन क्या होगा, दक्षिण की ओर। चूंकि दक्षिण की ओर होगा तभी इधर से सनलाइट आएगा, तो उसका परछाई जो इस साइड बनेगा, क्योंकि विपरीत साइड में बनता है, ठीक है। ये मान लीजिए ये व्यक्ति है तो इसका परछाई इस साइड बनेगा, क्योंकि सनलाइट इधर है, तो इसका मुख किधर हो जाएगा, दक्षिण की ओर। तो सामने वाला व्यक्ति जो अर्जुन होगा उसका मुख किधर होगा, उत्तर की ओर, ठीक है। तो ये सोच करके बना लेंगे, बस वही है। ये सारे क्वेश्चंस डायरेक्शन आप खुद बनाइए। एक सुबह मीना ने सूरज की ओर चलना प्रारंभ किया, सूरज की ओर, तो सूरज उगता किधर है, पूरब की ओर, पूरब में ही उगता है, तो सूरज की ओर चलना प्रारंभ किया है मीना। कुछ देर चलकर वह अपने बाईं ओर मुड़ी, कुछ दूर चल करके वो क्या की है, अपनी बाईं ओर मुड़ी, इधर मुड़ गई होगी, और फिर दोबारा अपनी बाईं ओर मुड़कर कुछ दूर चलकर फिर इधर आई, और फिर कुछ दूर चल करके वहां से क्या की है वो बाईं ओर मुड़ी है। अब उसका किस दिशा की ओर मुँह है? तो ये दिशा कौन सा है? दक्षिण दिशा। आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण, सॉरी ये ये वाला था आंसर, आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण। ये दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है। एक व्यक्ति दक्षिण की ओर छः किलोमीटर चलता है, बाईं मुड़कर चार किलोमीटर चलता है, फिर बाईं मुड़ करके पाँच किलोमीटर चलता है। तो दो बार क्या किया, ये बाईं बाईं लिया तो 180 डिग्री, तो शुरुआत की डायरेक्शन दक्षिण है तो 180 डिग्री वहां से घूम जाएंगे तो उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें डायरेक्शन के क्वेश्चन ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। यदि दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाए, ठीक है, फिर यहाँ पर क्वेश्चंस को वही करेंगे, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, ठीक है। यदि दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाए और उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाए, क्या बोलता है? दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व ये है, दक्षिण पूर्व क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन 135 डिग्री, तो उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाए और उत्तर पूर्व क्या हो जाएगा? पश्चिम हो जाएगा। बस वही काम, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। पश्चिम क्या होगा? तो पश्चिम क्या होगा? तो पश्चिम का 135 डिग्री लेकिन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। ये कौन सा डायरेक्शन हो जाएगा? सॉरी, ये क्लॉ, ये एंटी क्लॉक ऐसे आएगा तो ऐसे, तो ये हो जाएगा आपका कौन सा डायरेक्शन हो जाएगा? 135 डिग्री पश्चिम से लेंगे तो दक्षिण पूर्व। आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है टीचिंग एप्टीट्यूड के हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस आप खुद भी बनाएंगे और देख लेंगे सॉल्यूशन क्या है तो आप समझ जाएंगे, इसमें आपको समझाने की कोई भी वैसा चीज़ है नहीं। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। लास्ट में मैं फिर से एक बार बता दूं, जो लोग टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं वो seven zero seven zero six three four three four eight पर संपर्क कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, या तो वहाँ पर जा कर के आप डेमो फ्री है बिल्कुल वो दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, या W W dot competition hub, competition hub dot O R G dot in पे सर्च करेंगे तो आपको डेमो लिंक मिल जाएगा। वहां पर जाकर के आप बिल्कुल फ्री में डेमो दे सकते हैं। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं, seven zero seven zero six three four three four eight contact number है। Thank you so much watching for this video.